राम राम दोस्तो मैं अरुन कुमार डारेक्ट वेधिक रेमेडी चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ दोस्तो आज चर्चा करेंगे भ्रहस्पती घर है गुरू जब कुंडली के छटे भाव में होते हैं तो क्या संकेत मिलते हैं अंडरस्टेंडिंग उफ जुपीटर इंदा सिक्स ताउस ओफ यूरोस्कोप ब्रहस्पती को अगर समझे तो ब्रहस्पती सभी घरों में नसरगी कुरूप से नेचुरली मॉस्ट बैनेफिक प्लेनेट है सबसे शुब ग्रह है ब्रहस्पती दूसरे पांचवें नोवें द भी होता है शिक्षा का उच्छ शिक्षा का ब्रहस्पती कारक है ज्यान अध्यातम धार्मिक्ता दान शीलता नेतिक्ता प्रोप कारिता जो रिती रिवाज होते हैं रिचुवल्स तीर्थी यात्रा इन सब का कारक ब्रहस्पती होता है और ब्रहस्पती का मुख्य बुन है क्योंकि ब्रस्पति भागे का कारक है लग फेक्टर का तो भागे से ही जीवन में अच्छे तरक्की के अफसर बूड अपॉर्चुनिटीज मिलती है इसलिए विर्धी का विस्तार एक्सपेंशन ग्रोथ का कारक ब्रस्पति है और ब्रस्पति का प्रभाव बड़ा व्यापक होता है गुरु का मतलब ही होता है बड़ा जो महान हो अकास्तत्व का नियंत्र के भरस्पति चटे वाग को अगर हम समझे तो छटा वाग होता है रोज मर्रा के संगर्शों का आपकी रोटीन की रुकावटों का जो भी ऑस्टेकल आपके जीवन में वो छटे बाव से देखी जाती है चोटा वाँ सर्विस का भी होता है जोब का मेडिकल प्रॉफेशन कानून के खितर भी च्छ concur से देखे जाते ते चाटा वाओ साजेदारियों के तूटने को भी दर्शाता है 2 Estate Germans का होता है साथमय से बारवां भाव होता है यह चटा बाव समाज सेवा सोशल सर्विस को भी दिखाता है जो समाल स्केल की नॉन प्रोफिटेबल ओर्गिनाइजेशन्स होती हैं और पालतु जानवर भी चटे बाव से देखे जाते हैं चटा बाव तिर्क बाव भी है यानि कि जो चटे आठव और बारव हो तिर्क बाव बोले जाता है दूस्टाना ऑसिस अशुब और चटा बाव हर्थ तीर्क आगाम का वी हिस्सा दूसरे चटे और दस्वे भा़ को अर्थ तर्कोन Contra जाता यानि कि धन्म के मामलों से समंधित भी है उपच्च्छ थानव इह तीसरा चटा बेनेफिक्स जैसे कि बरस्पती चटे बाव में संगर्ष को बढ़ाते हैं बरस्पती वैसे ही विस्तार का विर्दी का कारक है एक्सपेंशन का तो बरस्पती अगर चटे बाव में है तो आपका ज्यान बुद्धी मता विजडम आशावादी सोच दार्शनिक्ता ये सब बरस्पती अगर चटे बाव में और कमजोर और पीडित भी है तो अबेस्टी मोटापे की चरवी की समस्या दे सकते हैं हाई कोलेस्ट्रॉल लिवर की समस्या डायबिटीज पाचन तंतर की समस्या ये सब हो सकती है बरस्पती की जो नौवी दृष्टी ये वो दूसरे भा कामी लंबी चलने वाली जो बीमारियां करॉनिक डिजीज इस उनके परति साफदान रहना चाहिए ज्यादा जो नकरातमक फल है बरस्पती का वह तबी होगा जब ब्रस्पति आपके लगनेश का शत्रूविया पहले बाव के मालिक का शत्रू बी और ज्यादा साफदानी की दशा में ही रखने की जरूरत होती है बरस्पति अगर चटे बाव में है तो आपकी संगती खराब हो सकती है मतलब गलत मारक दर्शन आपको मिल सकता है गलत संगती के गलत मारक दर्शन देने वाले लोगों के संपर्क में आप आ सकते हैं स्वर्थी लोगों के संपर्क में बढ़ सकते हैं कोट कचाही के मामले में आप फस सकते हैं लेकिन रोगों का सामना हो चाहे शत्रूओं का सामना हो च्छटे वाव में अगर भरस्पती है तो आप उप्टीमिजम को जरूर पाएंगे बविश्य में सब ठीक होगा ऐसी सकरातमक सोच भरस्पती आपको जरूर कर रहे हों और अगर वह आप से सला लें तो इन मामलों में आप उनका अच्छा मारगदर्शन कर सकते हैं ब्रस्पति जिस वाहों में हो वहां की चीजों के परती ज्यान पराप्ती लर्निंग ओफ डैट हाउस तिंग्स ऐसी प्रेरना जरूर देता है तो नियम कानून को समझ करजना जगडों को निप्ताना रोगो मतलब मैडिसंस के बारे में जानकारी लेना करजो यानि की धनकी मनेजमेंट के बारे में जानकारी लेना इन अक्षेत्रों की जानकर आपको भरस्पति बनाएगा इन अक्षेत्रों की जानकरी आपको होगी कुंडली में अगर अन्य management होता है financial consultancy होती है इन अक्षित्रों में आप अच्छा कर सकते हैं ब्रस्पती संतान का कारक भी है इस मामले में ब्रस्पती का छटे वाव में आना शुब नहीं माना जाएगा पंचम भाव और पंचम वाव का स्वामी अगर निर्बल है तो संतान प्राप्ती में विलंब हो सकता है संतान से तालमेल या संतान को कस्ट के कारन दुखी हो सकते हैं प्रइशान रह सकते हैं शिक्षा पार्तव्गिता में जरूर भ्रस्पती शुबता देगा लेकिनाए उन का सामना आप अच्छे से करेंगे उनमें सफलता मिल सकती है ब्रस्पती की जो पांचवी द्रिस्टी है वो दसम भाव पर जाएगी तो आप दसम भाव होता आपके केरियर का आपके करमों का आप चाहे नोकरी कर रहे हो या वैवसाय कर रहे हो उपद परतिष्ठा अथोर्टी आपके वर्चस्व का होता है ब्रस्पती की साथवी द्रिस्टी बारवें भाव पर जाएगी जो होता आपके खर्चों का एक्सपेंसीज का अध्यातम का भी होता है तो ब्रस्पती चटे भाव में बैठकर पूरी अर्थ त्रिकॉन प्रबावित करेंगे पाव डालने से अगर अगर मितर और शुप आओ का स्वामी एस तो बरहत्कती है भ humid adult अगर वर्षपती आपके लगनेश का शत्रूर्ध बहन सकते हैं दस्वश्वाव और बाववन एक साथ दिरिश्टी डालने से आप शिक्षा के लिए या केरियर के लिए विदेश यात्रा कर सकते हैं ऐसे ब्रहस्पति की दशा अंतरदशा में अधातम ध्यान मेडिटेशन के लिए भी परबाव शुब रहेगा समाज सेवा या पशु पक्षियों के संरक्षन से भी आप जरूर जुडेंगे दोस्तों चटे बाव में होने पर ब्रहस्पति के ये जो मैंने फल आपको बताए हैं इन फलों में अन्य गरों के परबाव से बदलाव होना संभव है आज के लिए बस इतना ही राम राम